तो आज हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर आठ। और इस क्वेश्चन को देखने से पहले हम लोग देख लेते हैं इस क्वेश्चन के ऊपर में जो दिया गया हुआ है, संचयी बारंबारता दिए रहने पे माध्य ज्ञात करने पे आधारित यह प्रश्न है ना। जबकि इस मतलब दिया गया हुआ रहना चाहिए था संचयी बारंबारता, लेकिन प्रश्न में संचयी बारंबारता नहीं दिया गया हुआ है, दिया हुआ है बारंबारता, है ना। तो हम लोग कैसे ज्ञात करेंगे? लेकिन इसमें जो दिया गया हुआ संचयी बारंबारता दिया गया हुआ रहने पे, मतलब इस वाला में देना चाहिए था संचयी बारंबारता, और उस संचयी बारंबारता से हम लोग क्या करते, इसको बारंबारता ज्ञात कर लेते, फिर आगे जो है कि क्वेश्चंस को सॉल्व करते ना। लेकिन चलिए इसमें बारंबारता ही दिया गया हुआ है, तो बारंबारता से हम लोग संचयी बारंबारता कैसे ज्ञात करते हैं उस चीज को थोड़ा सा देख लेते हैं। संचयी बारंबारता का मतलब होता है समूचे बारंबारता एक साथ जोड़ करके, जैसे ये तीन है तो इसमें तीन हो जाएगा, और उसके बाद फिर इसमें नौ है तो ये तीन और नौ कितना हो जाएगा, ये बारह हो जाएगा। फिर बारह और पच्चीस को जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा सैंतीस हो जाएगा। फिर सैंतीस और पैंतीस को जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा बहत्तर हो जाएगा। फिर बहत्तर और सत्रह को जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा नवासी हो जाएगा। फिर नवासी में दस को जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, ये निन्यानवे हो जाएगा। और निन्यानवे में एक को जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, ये सौ हो जाएगा। हालांकि प्रश्न जिस हिसाब से पूछ कह रहा है, प्रश्न के ऊपर में जो हेडलाइन दिए हुआ है उसके हिसाब से हमें प्रश्न में दिया गया हुआ रहना चाहिए था, ये वाला लाइन होना चाहिए, लेकिन प्रश्न में क्या दे दिए हुआ है, ये वाला दे दिए हुआ है, तो हम लोग इसको ज्ञात कर लिया। अब चलिए थोड़ा सा आ, इस बात को सोचते हैं कि यदि संचयी बारंबारता ही दिया गया हुआ रहता तो हम लोग बारंबारता कैसे ज्ञात करते। तो सिंपल है, इसमें कुछ नहीं है, तीन का तीन लिख देते हैं हम लोग, और बारह में से तीन घटाते नौ बच जाता। फिर जो है कि हम लोग करते क्या, सैंतीस में से बारह घटाते पच्चीस, फिर बहत्तर में से सैंतीस घटाते पैंतीस, फिर नवासी में से बहत्तर घटाते सत्रह, निन्यानवे में से नवासी घटाते दस, और सौ में से निन्यानवे घटाते क्या हो जाता हमारा, एक हो जाता। तो चलिए ये रहा बारंबारता और ये रहा संचयी बारंबारता। अब हम लोग वर्ग चिन्ह यानी कि एक्स हम लोग ज्ञात कर लेते हैं। तो एक्स उच्च सीमा प्लस निम्न सीमा बटा टू, तो इस दोनों को जोड़ देंगे, एक और तीन को जोड़ेंगे तो चार होगा, और चार को दो से भाग देंगे तो कितना आ जाएगा, दो आ जाएगा। फिर पांच और तीन को जोड़ेंगे तो आठ होगा, आठ को दो से भाग देंगे तो कितना हो जाएगा, ये ये हो जाएगा मतलब चार हो जाएगा। फिर जो है कि सात और पांच जोड़ेंगे तो बारह हो जाएगा, और बारह को दो से भाग देंगे तो कितना हो जाएगा, ये छह हो जाएगा। फिर नौ और सात को जोड़ेंगे तो सोलह हो जाएगा, सोलह को दो से भाग देंगे तो कितना हो जाएगा, ये आठ हो जाएगा। फिर ग्यारह और नौ को जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, बीस हो जाएगा, और बीस को दो से भाग देंगे तो कितना आ जाएगा, यहाँ पे दस आ जाएगा। फिर तेरह और ग्यारह को जोड़ेंगे तो चौबीस, चौबीस को दो से भाग देंगे तो कितना हो जाएगा, बारह हो जाएगा। फिर पंद्रह और तेरह को जोड़ेंगे तो अट्ठाईस, अट्ठाईस को दो से भाग देंगे तो ये हो जाएगा हमारा यहाँ पे चौदह हो जाएगा। अब चलिए हम लोग ज्ञात कर लेते हैं एफ और एक्स को जो है कि ज्ञात कर लेते हैं। तो एफ एक्स जो दे रहा है इसमें वो क्या है, एफ यहाँ एफ एक्स, तो एफ हमारा यहाँ है और एक्स कहाँ है, यहाँ है। अब इस दोनों में करना क्या है, गुना कर लेना है। तो तीन दूना छः हो गया, नौ चौका छत्तीस हो गया, फिर पच्चीस में छः से करेंगे तो कितना हो जाएगा, एक सौ पचास हो जाएगा। पैंतीस में आठ से करेंगे तो आठ पच्चीस चालीस का शून्य बच गया चार, आठ तीन चौबीस चार अट्ठाईस, दो सौ अस्सी हो गया। फिर सत्रह में दस से करेंगे तो एक सौ सत्तर हो जाएगा। फिर दस में <clears throat> बारह से करेंगे तो एक सौ बीस हो जाएगा। एक में चौदह से करेंगे तो ये कितना हो जाएगा हमारा, चौदह हो जाएगा। अब करेंगे क्या हम लोग, सबको एक साथ जोड़ लेंगे। यहाँ पे लिखेंगे सिग्मा एफ एक्स बराबर, तो सबको हमको एक साथ जोड़ना है। तो चलिए हम लोग इसको करते क्या है, <clears throat> जोड़ते हैं। तो छत्तीस छः बयालीस और एक सौ पचास, एक सौ बिरानवे, एक सौ बिरानवे और दो सौ अस्सी है, इसको जोड़ेंगे दो आठ नौ सोलह सत्रह के साथ हाथ में एक तीन और एक चार, चार सौ बहत्तर, चार सौ बहत्तर में जोड़ेंगे कितना, एक सौ सत्तर और एक सौ बीस यानी कि दो सौ नब्बे, दो सौ नब्बे, ये दो हो गया, इस सोलह के छः हाथ में एक छः एक सात, और फिर जोड़ देंगे ये चौदह, कितना हो गया टोटल, चार दो छः सात और ये सात, सात सौ छिहत्तर टोटल आ गया। सिग्मा एफ एक्स का वैल्यू हमारा जो है वो आ गया सात सौ छिहत्तर। और यहाँ पे सिग्मा एफ जो लिखेंगे मतलब कुल बारंबारता का योग, तो सब जोड़ जोड़ेंगे तो कितना आएगा, संचयी बारंबारता यहाँ पे सौ आया हुआ है ना, तो ये आ जाएगा हमारा कितना सौ। अब इसमें कुछ है ही नहीं, इसको आराम से लिखेंगे माध्य, माध्य ए बराबर sigma F X by sigma F, formula होता है। तो सिग्मा एफ एक्स के जगह पे कितना है सात सौ छिहत्तर, तो सात सौ छिहत्तर दे देंगे। और सिग्मा एफ के जगह पे कितना है सौ है, तो यहाँ पे हम लोग ले लेंगे सौ, और सात सौ छिहत्तर में सौ से भाग दे देंगे तो आ जाएगा सात दशमलव सात छः। यही हमारा हो गया कितना, यही हमारा हो गया आंसर। लेकिन आंसर देने से पहले प्रश्न में दे रहा निम्नलिखित आंकड़े के लिए समांतर माध्य निकाले, और प्रश्न में दिया था एक रुपए एवं तीन रुपए से नीचे। थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, इसको हम शुरू में छोड़ दिए हैं। एक रुपए से तीन रुपए के नीचे मतलब एक से तीन के बीच, और तीन रुपए से पांच रुपए से नीचे मतलब तीन से पांच, पांच से सात, इस टाइप से दिए हुआ है, और दिए हुआ है रुपए में दिए हुआ है। तो हमारा जो आंसर जो हम माध्य का जो देंगे वो सात दशमलव सात छः और ये रुपए में देंगे, ये हो जाएगा हमारा आंसर। उम्मीद है आप लोगों को समझ में आया होगा। यदि समझ में नहीं आया तो वीडियो को फिर से स्टार्ट करिए और शुरू से इसको समझने का कोशिश करिए और खुद जो है कि बनाने का प्रयत्न करिए। और चलिए इसके साथ साथ इस प्रश्न के साथ साथ हमारे भारती भवन बुक से जो माध्य जो चैप्टर है वो क्लियर हुआ, मतलब खत्म हुआ आज। और इसके बाद जो है कि हमको पढ़ना है माध्यिका पढ़ना है, जिसको माध्यक भी हम लोग बोलते हैं। तो माध्यिका और माध्यक के लिए आप लोग हमारे साथ बने रहिए। हम इसके बाद वाला जो वीडियो लेकर के आ रहे हैं आप लोगों के लिए माध्य माध्यिका का जो है कि बेसिक क्वेश्चन और इसके साथ साथ जो है कि उसका ट्रिक भी लेकर के आ रहे हैं, क्विकली समझाएंगे और उसके मदद से आप लोग का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन जो है कि पाँच से दस सेकेंड में जो है कि क्लियर होगा। तो बने रहिए आप लोग हमारे साथ।